Chhapra का सांसद जो है राजीव प्रताप रूडी जी, उनका देखिए बयान, उनका बयान को आपने आप देखिए, उन्होंने किस तरह से अभी मिशन 25 चल रहे हैं, पूरे बिहार को बदलने की बात कर रहे हैं, पूरे बिहार को बदल देंगे हम, ऐसी बात कर रहे हैं।
हम्म। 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 हाँ, वो मिशन 25 पे है अभी। हम्म। हम्म।
और ऐसे वक्त पर एक बार भी उन्होंने वो Chhapra की जनता में आपस में सौहार्द बने इसकी अपील नहीं की उन्होंने। करणी सेना जुटान करके लोगों को उकसाने का काम किया है और कई तरह से बयान कर कर के लोग इस समाज में तनाव।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले तो मैं आग्रह करता हूँ कि ये बहुत घटना दुर्भाग्यपूर्ण है और Chhapra की जनता से कि चूँकि भाईचारा और सौहार्द बनाए रखें और सरकार पर, प्रशासन पर पूरी तरह भरोसा करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
सारे स्वर्ण नेता ऐसे हुए जो पिछड़ों दलितों को आगे बढ़ाने का काम किया।
हम्म।
आप बिहार के श्री श्री कृष्ण सिंह जी पहले मुख्यमंत्री थे, वो भी स्वर्ण समुदाय के थे, लेकिन देखिए उन्होंने देवघर में दलितों को मंदिर में प्रवेश नहीं करने दिया जाता था, मंदिर में प्रवेश कराया उन्होंने।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
स्वामी सहजानंद, सारा जमींदार, मैक्सिमम जमींदार तो उच्च वर्ग के थे, उसके खिलाफ मोर्चा लिया, गरीब पिछड़ों के साथ खड़े हुए वो।
हम्म। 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 हम्म।
अरे राजा राम मोहन राय को आप देख लीजिए, सती प्रथा का महिलाओं के साथ अत्याचार होता था, सती प्रथा का विरोध किया उन्होंने।
हम्म। हम्म।
ईश्वरचंद्र विद्यासागर को देख लीजिए, मदन मोहन मालवीय जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो बनाए, सारे दलित पिछड़ों को शिक्षा का अधिकार उसमें शिक्षा देने लेने के लिए कहे, वो प्रेरित किए।
हम्म। करणी सेना का क्या रोल लगता है आपको?
करणी सेना तो भाजपा का एक पार्ट है, वो भाजपा का एक पार्ट है वो।
ये आप कैसे कह सकते हैं सर?
ये यही नहीं, ये लोग, ये जो घबराहट है इन लोगों के अंदर, जब माननीय आलोक मेहता भूमि सुधार मंत्री हमारे जगदेव बाबू की में और उन्होंने आवाज़ उठाया कि भाई पिछड़ों दलितों वंचित जमात की आवाज़ उठाया, तो उनको जान से मारने की धमकी।
हम्म। हम्म।
ये इसी तरह की मानसिकता ये लोग पाले हुए हैं।
Chhapra मामले में कहा जा रहा है कि दो जातियों के बीच खूनी संघर्ष हुआ है, राजपूत और यादव। अब इस इस मामले की तह तक कितनी सच्चाई है, क्या यह कोई जातीय रंग है या फिर दो गुटों के बीच लड़ाई है, और इसको लेकर के बिहार में राजनीति गरमाई हुई है और भारतीय जनता पार्टी अटैक की हुई है कि बिहार में फिर से जंगल राज आ गया है। इसी सब सिलसिलों में हमने कोशिश की कि, कि किसी ऐसे लोग से बात की जाए जो Chhapra के आसपास क्षेत्रों से उनका लंबा नाता है। प्रदीप यादव हैं, राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश महासचिव हैं। इनका Chhapra से लंबा नाता है क्योंकि लाल बाबू यादव राय, लाल लाल बाबू राय जो कि Chhapra से पूर्व सांसद हैं, उन्हीं के बेटे हैं और प्रदीप राय लंबे वक्त तक Chhapra में रहे हैं, Chhapra की चीज़ों को जानते हैं। प्रदीप जी, कितनी सच्चाई है, यादव राजपूत में लड़ाई है या फिर कोई और वजह है?
देखिए इसमें जो है एक आपराधिक घटना है जो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और शर्मनाक भी है।
हम्म।
जिस तरह से वहाँ नौजवानों का हत्या हुआ, इसके पीछे क्या है नहीं है तो पुलिस और प्रशासन इसका वेरिफिकेशन करेगी और एक आध हफ्ते में सारा कुछ सामने आ जाएगा।
बिल्कुल।
लेकिन इसको कुछ भाजपा के लोग और कुछ संगठन का लोग अपनी राजनीतिक हित के लिए, अपना राजनीति साधने के लिए इसको हवा देने का काम किया इन्होंने, इन लोगों ने।
हम्म। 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 हम्म।
जिस तरह से ये जैसे करणी सेना जुटान करके लोगों को उकसाने का काम किया है और कई तरह से बयान कर कर के लोग इस समाज में तनाव।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले तो मैं आग्रह करता हूँ कि ये बहुत घटना दुर्भाग्यपूर्ण है और Chhapra की जनता से कि चूँकि भाईचारा और सौहार्द बनाए रखें और सरकार पर, प्रशासन पर पूरी तरह भरोसा करें और इसमें अन्याय नहीं होगा, न्याय मिलेगा।
हम्म। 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 अच्छा प्रदीप जी, आप आप लंबे समय से Chhapra में रहे हैं, आपके पिता वहाँ से सांसद रहे हैं, काम किए हैं, आप कई बार Chhapra गए होंगे।
हाँ,
क्या वहाँ पर कई जातियों में किसी भी प्रकार का नफरत का भाव है?
ऐसा कभी नहीं हुआ है। हम लोग ये समुदाय में आपस में रिलेशन, कई चुनाव होता है, चुनाव में थोड़ा बहुत होता है, लेकिन कभी भी इस तरह का रंजिश नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
ये पूरी प्लानिंग के साथ, चूंकि भाजपा घबराई हुई है, जिस तरह से जदयू राजद का सरकार बना है, तो ये भाजपा जो है घबरा करके, में घबराहट है इसमें, तो ये करणी सेना और तमाम अपने संगठनों को, लोगों को उकसाने का काम कर रही है।
हम्म। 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 हम्म।
और तनाव, चूँकि सरकार को बदनाम किया जा सके, लेकिन बिहार की जनता भली भांति सब कुछ समझ रही है।
हम्म। हम्म। कुछ संगठनों संगठन हाँ, हाँ, हाँ।
अब देखिए, आप छोड़िए ना कैसे हो रहा है। अब वहाँ का Chhapra का सांसद जो है राजीव प्रताप रूडी जी, उनका देखिए बयान, उनका बयान को आपने आप देखिए, उन्होंने किस तरह से अभी मिशन 25 चल रहे हैं, पूरे बिहार को बदलने की बात कर रहे हैं, पूरे बिहार को बदल देंगे हम, ऐसी बात कर रहे हैं।
हम्म। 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 हाँ, वो मिशन 25 पे है अभी। हम्म। हम्म।
और ऐसे वक्त पर एक बार भी उन्होंने Chhapra की जनता में आपस में सौहार्द बने इसकी अपील नहीं की उन्होंने, और पूरे Chhapra से सांसद हैं वो, और देखिए कि वो उसमें कह रहे हैं, उनका बयान देखिए कि स्वर्ण, उनका भर्सन देखिए कि स्वर्ण प्रधानमंत्री बीपी सिंह पिछड़ों को अपने मतलब के लिए मंडल कमीशन लगाया और आरक्षण दिया।
Chhapra से वो सांसद है वो। हम्म। हम्म। जी। हम्म, बिल्कुल, ये उनका बयान आया है।
तो क्या स्वर्ण स्वर्ण एक से एक स्वर्ण प्रोग्रेसिव विचार का है, सारे स्वर्ण उनके जैसे कंजर्वेटिव तो नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने उसका विरोध किया, जो पिछड़ों, जो समाज का बड़ा हिस्सा जो पिछड़ गया था उसको आगे बढ़ाने का इतना महान काम किया बीपी सिंह जी ने, आ, उनके बारे में ऐसी बात बोल रहे हैं वो।
हम्म। हम्म। जी। जी।
आप जहां तक स्वर्ण का बात है, बहुत सारे स्वर्ण नेता ऐसे हुए जो पिछड़ों दलितों को आगे बढ़ाने का काम किया।
हम्म। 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 हम्म।
आप बिहार के श्री श्री कृष्ण सिंह जी पहले मुख्यमंत्री थे, वो भी स्वर्ण समुदाय के थे, लेकिन देखिए उन्होंने देवघर में दलितों को मंदिर में प्रवेश नहीं करने दिया जाता था, मंदिर में प्रवेश कराया उन्होंने।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
स्वामी सहजानंद, सारा जमींदार, मैक्सिमम जमींदार तो उच्च वर्ग के थे, उसके खिलाफ मोर्चा लिया, गरीब पिछड़ों के साथ खड़े हुए वो।
हम्म। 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 हम्म।
अरे राजा राम मोहन राय को आप देख लीजिए, सती प्रथा का महिलाओं के साथ अत्याचार होता था, सती प्रथा का विरोध किया उन्होंने।
हम्म। हम्म।
ईश्वरचंद विद्यासागर को देख लीजिए, मदन मोहन मालवीय जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो बनाए, सारे दलित पिछड़ों को शिक्षा का अधिकार उसमें शिक्षा देने लेने के लिए कहे, वो प्रेरित किए।
हम्म।
एक से एक स्वर्ण समुदाय, तो पूरे स्वर्ण समुदाय को भी बदनाम कर रहे हैं वो।
हम्म। राजीव प्रताप रूडी।
हाँ हाँ, पूरा जो प्रोग्रेसिव स्वर्ण समाज है उसको भी बदनाम करने का कोशिश कर रहे हैं।
हम्म।
और ये पूरा जो Chhapra में जो तनाव व्याप्त किया गया है, इसके पीछे जो कारण है, इन लोगों को अब देखिए, उन्होंने अति पिछड़ा को, अति पिछड़ा के आरक्षण का भी विरोध किया उन्होंने।
हम्म। हम्म।
जो माननीय नीतीश जी, जो समाज का वंचित जमात था, उसको गांव की सत्ता को, सत्ता पूरी जो है पंचायती व्यवस्था में उनको आरक्षण देने का काम किया ताकि वो समाज की मुख्य धारा में आ पाए, उसका भी विरोध किया उन्होंने हर जगह।
हम्म। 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 अच्छा, ये प्रदीप जी ये बताइए।
और हमारा जो नेता है, समाज तो हम लोग का तो मेन बेस है सोशल जस्टिस और सेकुलरिज्म।
हम्म। हम्म।
समाज का हर तबका को मिलजुल कर रहना है।
हम्म।
जब तक हम मिल करके नहीं चलेंगे तब तक देश और बिहार को हम लोग आगे नहीं बढ़ा सकते हैं।
हम्म। प्रदीप जी, आपकी पार्टी कहती है कि हम ए टू जेड की पार्टी हैं। राजीव प्रताप रूडी का Chhapra वाले मामले पर कोई बयान न आना, करणी सेना का क्या रोल है? भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि जातीय दंगा करवाना चाहती है आरजेडी।
पूरा का पूरा आप देखिए ना, सब कुछ सामने आ जाएगा।
करणी सेना का क्या रोल लगता है आपको?
करणी सेना तो भाजपा का एक पार्ट है वो, भाजपा का एक पार्ट है वो।
ये आप कैसे कह सकते हैं सर?
ये यही नहीं, ये लोग, ये जो घबराहट है इन लोगों के अंदर, जब माननीय आलोक मेहता भूमि सुधार मंत्री हमारे जगदेव बाबू की में और उन्होंने आवाज़ उठाया कि भाई पिछड़ों दलितों वंचित जमात की आवाज़ उठाया, तो उनको जान से मारने की धमकी।
हम्म। हम्म।
ये इसी तरह की मानसिकता ये लोग पाले हुए हैं कि जो पिछड़ों का दलितों का आवाज़ उठाए उसको वो धमकी देते हैं जान से मारने का। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और फिर भी मैं Chhapra में जो घटना हुआ है ये बहुत शर्मनाक है।
हम्म। हम्म।
छपरावासी हम सब लोग बहुत आहत हैं इससे।
हम्म।
लेकिन लेकिन उसके बाद उसके बाद ये लोग Chhapra के लिए कि सौहार्द बनाए रखिए, कानून पर भरोसा कीजिए।
Chhapra के लिए आपके आपका क्या मैसेज है? हम्म।
किसी भी ऐसे व्यक्ति ऐसे संगठन के चक्कर में वहाँ की जनता, चाहे जिस वर्ग के भी जनता हो, उसके चक्कर में नहीं पड़ना है। ये अपने राजनीतिक हित और अपना व्यक्तिगत हित साधने के लिए ये लोग लोगों को भड़काने का काम कर रहे हैं। इस कारण शांति और धैर्य से काम ले।
और भाईचारा खराब नहीं हो, ये हम अपील करते हैं वहाँ के लोगों।
चलिए, तो ये प्रदीप यादव हैं, राज लाल बाबू राय के बेटे हैं, जो कि लाल बाबू राय Chhapra से पूर्व सांसद रहे हैं और इनका Chhapra से पुराना नाता रहा है। और इनका कहना है कि राजीव प्रताप रूडी का जो बयान आया है बीपी सिंह के बारे में वो गैर जिम्मेदाराना है। कई सवर्ण नेता हैं जो कि पिछड़ों दलितों के लिए काम किए हैं। बहरहाल आपको हमारा ये बातचीत कैसा लगा, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर आप YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।